Hello everyone, welcome back to our channel English Madhyam. English Madhyam के प्लेटफॉर्म पे हम editorial based practice exercises solve कर रहे हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का session with thought of the day, that is to be in top 1% you must be willing to do what the other 99% aren't. यानी कि अगर आपको टॉप 1% में आना है ना, देखो इस वक्त गवर्नमेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी, गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी लाखों के हिसाब में, करोड़ों के हिसाब में हमारे जो यंगस्टर्स हैं, फ्रेशर्स हैं, वो कर रहे हैं। ठीक है, फ्रेशर्स नहीं भी हैं, कुछ लोगों को एक्सपीरियंस भी है, वो कर रहे हैं, बट केवल 1% जो हैं वो उस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर पाते हैं, क्योंकि वो कुछ ना कुछ ऐसा चीज़ डिफरेंट करते हैं, या तो फिर उनके ग्रैबिंग पावर, कैचिंग पावर ज़्यादा फास्ट है, ठीक है, वो, अ, कुछ टिप, टिप्स एंड ट्रिक्स ज़्यादा जल्दी डेवलप करते हैं। कुछ बच्चे होते हैं जो स्लो लर्नर होते हैं, राइट, उनको कोई चीज़ मल्टीपल टाइम्स पढ़नी पड़ती है, जितने में कोई एक, अ, नॉर्मल कोई व्यक्ति है वो, अ, शायद, अ, आगे, उससे आगे 3-4 चैप्टर्स आगे चल जाएगा, जितने में वो एक चैप्टर ही अभी समझ पाएगा। ठीक है, तो उस जो एक व्यक्ति स्लो लर्नर है उसको कुछ अलग मेहनत करनी पड़ेगी, कुछ अलग करना पड़ेगा उसको, या तो फिर ज़्यादा आवर्स डेडिकेट करने पड़ेंगे अगर वो 1% में आना चाहता है, राइट। तो अपनी क्षमता पहचानो और 1% में आने के लिए क्या करना आपको पड़ेगा उस चीज़ को आइडेंटिफाई करो जो कि आपको 99% से डिफरेंट, डिफ्रेंशिएट कर पाए। ठीक है, तो, अ, ऑल द वेरी बेस्ट। आप सभी बहुत यूनिक हैं, आप सभी बहुत काबिल हैं, आप सब कर सकते हैं। ठीक है, मेरी बेस्ट विशेष आपके साथ हैं। अब देखो, कोरोना वायरस से कितना टाइम हो गया हम लोगों को जूझते हुए, अब उसी के ऊपर ये आर्टिकल है, the world's lived experience with pandemic has conferred it with the certitude that epidemics wane to die down और ट्रांसफॉर्म इनटू सीजनल आउटब्रेक्स। बोल रहे हैं कि जो दुनिया ने अभी तक के जितने भी पेंडेमिक्स के साथ का उनका एक्सपीरियंस हुआ है, जीवंत एक्सपीरियंस हुआ है, उससे एक चीज़ सामने आई है कि ये जो एपिडेमिक्स हैं वो ख़त्म नहीं होते पूरी तरीके से, वो क्या हो जाते हैं, वो एक सीजनल आउटब्रेक की तरह फैल जाते हैं। और कोविड नाइन्टीन भी कोई एक्सेप्शन नहीं है, यानी कि अब हम वो कोविड नाइन्टीन जो महामारी है उससे हटके अब सीजनल एक फ्लू जैसा बन गया, सीजनल, और डॉक्टर्स भी बोल रहे हैं कि अब इसको सीजनल इन्फ्लुएंजा बोल सकते हैं हम, राइट। क्यों? क्योंकि अब क्या हो रहा है कि एक फिक्स टाइम पीरियड पे फिर से कोविड की पीक आ रही है, फिर से कोविड की एक नई वेव आ रही है, उसके बाद जब वो टाइम पीरियड ख़त्म हो जा रहा है तो कोविड की वेव चली जा रही है। ठीक है, तो यानी कि ये एक तरीके से क्या बन चुका है, ये बन चुका है एक सीजनल इन्फ्लुएंजा। ठीक है, और यही चीज़ डब्ल्यू एच ओ ने भी बोली। The World Health Organization director general Tedros Adhanom Ghebreyesus last week declared on the basis of advice from the emergency committee comprising independent experts that the COVID-19 pandemic was no longer a public health emergency of international concern. तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए, इसी बात का हवाला देते हुए जो, अ, डब्ल्यू एच ओ के डायरेक्टर जनरल हैं उन्होंने कहा कि अब कोविड नाइन्टीन जो पेंडेमिक है वो इस तरीके की एक, अ, इमरजेंसी स्थिति नहीं रह गई जिसके बारे में, अ, इंटरनेशनल मतलब सारे दुनिया भर को चिंता जाहिर करने की ज़रूरत पड़े, इस तरीके की वो, अ, नहीं रह गई। ठीक है, क्यों? क्योंकि अब हमने देखा कि वो क्या है, वो हो गया है एक सीजनल इन्फ्लुएंजा की तरह वो बन गया है। ओके, और ये उनने कैसे कहा, ये उनने अपनी मर्जी से नहीं कहा। जो एक इमरजेंसी कमेटी बनाई गई थी जिसमें बहुत सारे इंडिपेंडेंट एक्सपर्ट्स थे, उनकी सलाह पे उनने कहा है। ठीक है, after over three years he was reading down an emergency that he first announced on January 30, 2020. मतलब तीन साल के बाद ये उस इमरजेंसी को हटाने के तौर पे, रीडिंग डाउन मतलब उसको वापस ले रहे थे कि जिस टाइम पे पेंडेमिक में, अ, की अनाउंसमेंट करी थी ना कि अब इमरजेंसी सिचुएशन आ गई है, उसको हटाने के तौर पे उनने ये भाषण दे रहे थे जब, जब उनने ये, अ, बात कही। और ये पहली बार उनने इमरजेंसी की अनाउंसमेंट कब कही थी? अ, जनवरी थर्टी ट्वेंटी ट्वेंटी को, forced by a rapidly spreading infection that moved from China to 20 other nations across the world. ठीक है, और ये क्यों उनको करना पड़ा था, इमरजेंसी की अनाउंसमेंट क्यों करनी पड़ी थी उनको? क्योंकि, अ, एक पेंडेमिक चाइना से निकलकर, एक वायरस चाइना से निकलकर बीस और देशों में फैल गया था जिसने बहुत ज़्यादा जान माल का नुकसान हुआ था, राइट। इसलिए उनको ये अनाउंसमेंट करनी पड़ी थी उस टाइम पे इमरजेंसी की। Doctor Tedros notably invoked hope when he declared that COVID nineteen was over as a global health emergency, but followed it up with a rider. बोल रहे हैं कि उन्होंने एक उम्मीद की किरण दे दी जब उन्होंने बोला कि कोविड नाइन्टीन अब ग्लोबल हेल्थ इमरजेंसी नहीं रह गया, ये उन्होंने डिक्लेयर करा। उस टाइम लोगों में एक थोड़ी सी उम्मीद आई, लेकिन उनके इस भाषण, इस लाइन के साथ में एक राइडर भी था। मतलब एक, अ, राइडर होता है कि जैसे आपकी कोई स्टेटमेंट है उसके साथ में उसका मिलता जुलता कि, अ, एक कंसर्न या फिर एक आपको चेतावनी टाइप की, ठीक है अभी प्रॉब्लम चली गई है बट आप निश्चिंत होकर मत बैठ जाओ, आप तैयार रहो क्योंकि इससे बड़ा भी कुछ हो सकता है। ठीक है, तो उन्होंने एक राइडर साथ में दिया that it did not mean COVID nineteen was no longer a global health threat. इसका मतलब ये नहीं है कि कोविड नाइन्टीन अब ग्लोबल हेल्थ थ्रेट नहीं रहा, हेल्थ थ्रेट है क्योंकि वो एक सीजनल वायरस की तरह हो गया है, जैसे सर्दियों में हमें सो-, अ, जुकाम खांसी वगैरह हो जाता है, वैसा ही अब कोविड नाइन्टीन का केस हो गया है। Over the months leading up to the announcement, various experts with W H O were laying the ground urging that it was time to treat COVID quite like seasonal influenza. यही चीज़ मैं आपको पहले भी बोल रही थी कि अब कई महीनों बाद भी ये देखने में आया कि कोविड के केसेस हो रहे हैं, ठीक है। तो जो एक्सपर्ट्स हैं ना इस फील्ड में, उन्होंने कहा कि अब कोविड को हमें एक सीजनल इन्फ्लुएंजा की तरह ट्रीट करना पड़ेगा, ठीक है। अब मतलब उसकी दवाइयाँ, वैक्सीनेशंस आप अपने पास रखो, आपको पता है कि अब सर्दियों का मौसम आ रहा है तो अब कोविड होने के चांसेस हैं, तो आप उसकी दवाइयाँ उस तरीके से स्टॉक करवाओ। For a world fatigued by great loss, fatigue मतलब थका हुआ, fatigued by great loss, human and otherwise, caused by the COVID pandemic and exhaustively on guard, the DG's announcement brought a collective sigh of relief. Sigh of relief phrase है, इसका मतलब होता है आशा की किरण, ठीक है। बोल रहे हैं कि या फिर थोड़ा तनाव से मुक्ति, थोड़ी सी राहत, ठीक है। तो वही बोल रहे हैं कि उस दुनिया के लिए जो एकदम थक चुकी है, इतनी थकी हुई हालत में, क्योंकि उन्हें बहुत ज़्यादा जान माल का नुकसान हुआ है, ठीक है, ह्यूमन लाइफ्स उसमें सेक्रीफाइस, सेक्रीफाइस हुई हैं, इकोनॉमी सब पूरी दुनिया भर की इकोनॉमीज नीचे गिर चुकी हैं, ठीक है, रिसेशन आने की कगार पर है और प्राइजेस बहुत हाई हो गए हैं कोविड की वजह से, ठीक है, स्लो डाउन आ चुका है एक तरीके का। तो वो बोल रहे हैं कि दुनिया इससे थकी हुई है और कोविड पेंडेमिक की में जो उन्होंने गार्ड की भूमिका निभाई कि मतलब उससे बच, बचाव करने में भी वो थकी हुई है, तो इस तर, इस दुनिया को डीजी की जो अनाउंसमेंट है इसने थोड़ी सी चैन की राहत दी है, ठीक है, कि वो राहत भरी सांस ले पाए। However the task now The task now for WHO and nations is to ensure that this announcement is not selectively received, to prevent the world from slipping into a torpor of complacency. बोल रहे हैं कि ऐसा ना हो, हमें ये डब्ल्यू एच ओ और दुनिया को ये ज़रूर सुनिश्चित करना पड़ेगा कि अब इस अनाउंसमेंट के बाद में लोग जो हैं वो बेखौफ ना हो जाएं या फिर इसको एकदम सुस्त सा रवैया, जैसे कि अभी भी ये है कि अगर आपको सिम्टम्स दिख रहे हैं तो आप जाइए डॉक्टर के पास टेस्ट करवाइए, ठीक है। लेकिन अगर नॉर्मल सर्दी जुकाम है तो हम लोग क्या करने लगते हैं, घर में थोड़ी बहुत मेडिसिन ले ली, पैरासीटामोल ले ली, वो खा के ठीक हो गए तो ठीक है, ये करने लग पड़ते हैं। बट डब्ल्यू एच ओ और नेशंस को, दुनिया भर की सरकारों को अभी भी ये सुनिश्चित करना पड़ेगा कि हम लोग एक सुस्त रवैये में, एक सुस्त जो या फिर थोड़ा सा निश्चिंत होने वाले रवैये में ना चले जाएं, क्योंकि हमें ये मेंटेन करना पड़ेगा। हमें ये पता है कि कोविड नाइन्टीन अब एक सीजनल इन्फ्लुएंजा की तरह बन गया है, लेकिन वो कब फिर से अपना विकराल रूप ले लेगा अब कोई पता नहीं, because हमें पता है कि इसमें देखो बहुत सारे वेरिएंट्स, सब वेरिएंट्स हैं, राइट। अब कौन सा वेरिएंट है, ऐसा भी तो हो सकता है कि कोई आगे बहुत लीनेज में बहुत आगे जाके आगे जाके आगे जाके कोई एक ऐसा वेरिएंट निकल कर आए जो जो इनिशियल कोविड वेरिएंट था उससे भी ज़्यादा खतरनाक हो, उससे भी ज़्यादा डेडली हो, ठीक है। For Covid is not over, multiple, क्योंकि कोविड ख़त्म नहीं हुआ है, multiple variants and sub variants continue to emerge regularly, उसके कोई ना कोई वेरिएंट आगे सामने आ ही रहा है। And it has not yet settled into a seasonal pattern, और ये अभी तक एक सीजनल पैटर्न में सेटल नहीं हुआ है जिसको हम समझ सकें, जिसको हम जान सकें, परख सकें और पहले ही प्र-, बचाव कर सकें, ऐसा उसका पैटर्न अभी तक नहीं सामने आया। At any point of time it is possible that a new variant और recombinant may lead to rapid transmission and cause severe disease. बोलते किसी भी टाइम पे ये ज़रूर, जो मैंने बात बोली ना कि हमें नहीं पता कि हो सकता है कभी ऐसा कोई वेरिएंट निकल कर सामने आ जाए, या रिकॉम्बिनेंट मतलब दो-, किसी का कॉम्बिनेशन, डीएनए का कोई कॉम्बिनेशन ऐसा बनकर सामने आ जाए, उभर कर सामने आ जाए जो बहुत ज़्यादा तेज़ी से फैले, जिसमें रैपिड ट्रांसमिशन हो और ज़्यादा इसको सीवियर भी बना दे, ठीक है, इस बीमारी को ज़्यादा सीवियर भी बना दे, resulting in hospitalisations and even higher mortality rate, जिसकी वजह से क्या हो सकता है, अ, हॉस्पिटलाइजेशंस, जैसे पहले बहुत ज़्यादा लोगों को हॉस्पिटलाइज कराना पड़ रहा था, हमारे पास इतने हॉस्पिटल बेड्स नहीं थे, ठीक है, कितने महीनों के अंदर, एक एक महीने के अंदर, पंद्रह पंद्रह दिनों के अंदर बेड फैसिलिटीज़ अवेलेबल करवाई गई, ठीक है, तो वो चीज़ स्थिति भी दोबारा हो सकती है और मॉर्टेलिटी रेट भी इसका ज़्यादा हो सकता है, ठीक है। तो हमें अभी भी ये नहीं होना चाहिए कि रिलैक्स होके नहीं बैठ जाना कि अच्छा डब्ल्यू एच ओ ने डिक्लेयर कर दिया, चल बस बढ़िया, अब हमें कोई चिंता करने की बात नहीं है, बिना मास्क के जा रहे हैं, बिना अपने आप को, आ, वो कोविड के नियम नहीं पालन कर रहे हैं, हाथ नहीं धो रहे, बिना हाथ धोए खाना खा रहे हैं, तो ये सब चीज़ें ना करें। As global health experts continue to insist for health systems, eternal vigilance is essential. क्योंकि जो दुनिया भर के हेल्थ एक्सपर्ट्स हैं वो अभी भी इस बात पे जोर दे रहे हैं कि अगर हमें हेल्थ सिस्टम सही रखना है तो हमें इटर्नल विजिलेंस मतलब खुद को एनालाइज करने की ज़रूरत है, खुद के ऊपर नज़र रखने की ज़रूरत है कि अगर हल्का सा भी सिम्टम दिख रहा है तो भाई भागो डॉक्टर के पास, ये नहीं कि कोई नहीं जुकाम है तीन चार दिन में अपने आप चला जाएगा, ये चीज़ सोच के ना बैठो, ठीक है। To maintain a level of care and periodically test their capacity to respond to epidemic situation. और इसके लिए क्या है, हेल्थ सिस्टम्स को क्या करना पड़ेगा, इटर्नल विजिलेंस करना पड़ेगा, ठीक है। उसके अलावा उनको अगर लेवल ऑफ केयर है उसको मेंटेन करना पड़ेगा और पीरियोडिकली अपनी कैपेसिटी को भी टेस्ट करना पड़ेगा कि अगर एपिडेमिक की सिचुएशन बनती है तो कितनी क्षमता है हमारे हॉस्पिटल की कि हम कितने लोगों को ट्रीट कर सकते हैं, हमारे डॉक्टर्स कितने कैपेबल हैं कि वो उसको ट्रीट कर सकते हैं, ठीक है। हमारे पास सप्लाईज कितनी अवेलेबल हैं कि हम एकदम से अगर पेंडेमिक जैसी या एपिडेमिक जैसी सिचुएशन बन जाए तो हम उसको सॉल्व कर सकते हैं या नहीं कर सकते।
The impressive network of INSACOG laboratories capable of genetic sequencing and even routine health infrastructure built up during the COVID years must be utilized well. बोलते हैं एक बहुत ही उम्दा, बहुत ही इम्प्रेसिव एक नेटवर्क बनाया गया था I N S A C O G का, ठीक है। इनकी लेबोरेटरीज बनाई गई थी बहुत जगहों पे, केपेबल ऑफ इसमें क्या है, जेनेटिक सीक्वेंसिंग की क्षमता है, ठीक है, और even routine health infrastructure built up, और जो उस टाइम पे रूटीन हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर बनाए गए थे कोविड के टाइम पे, उन सबको हमें प्रॉपरली यूटिलाइज करना चाहिए, उनकी फुल कैपेसिटी में यूटिलाइज करना चाहिए, ठीक है। कि ये नहीं कि अब हॉस्पिटल उस टाइम बनाए थे अब वो बंद पड़े हैं, या फिर जो दवाखाने उस टाइम पे बनाए गए थे आनन फानन में वो सब अब बंद पड़े हैं, अब फिर कोई पेंडेमिक आएगा तब उनको खोल दिया जाएगा, ऐसा ना हो, उनको अभी भी यूटिलाइज किया जाए। It is also important to note, to not take the foot, foot off the pedal in terms of research and development into vaccine platforms. और बोल रहे हैं ये भी ज़रूरी है कि अब हम अपना फुट ऑफ द पेडल मतलब पेडल से, अ, पैर उठा लेना, यानी कि देखो पेडल पे पैर होना यानी कि आप स्पीड बढ़ा रहे हैं, बड़ी स्पीड से हमने रिसर्च और डेवलपमेंट उस टाइम किया, ठीक है, एक साल के अंदर अंदर हमने इतनी सारी वैक्सीन ला के खड़ी कर दी। तो ये भी ज़रूरी है कि अब हम उस स्पीड को कम ना करें, ठीक है। वैक्सीन्स बनाने की प्रक्रिया, वैक्सीन्स पे ऊपर रिसर्च करने की, डेवलपमेंट करने की प्रक्रिया ये अभी भी ज़ोर से ही होनी चाहिए। ड्रग डिलीवरी सिस्टम पे भी जोर होना चाहिए, एंटीवायरल्स एंड एंटीबायोटिक्स, इन सब चीज़ों के ऊपर रिसर्च कंटिन्यू रखनी चाहिए उसी तेज़ी से, उसी मुस्तैदी से जिस से उस टाइम पे की गई थी, ठीक है। This will enable nations to be prepared and on guard not just for COVID nineteen but also other emerging infections. बोल रहे हैं तो इससे क्या होगा, दुनिया भर की सरकारें तैयार रहेंगी और सतर्क रहेंगी कि अगर कोविड, अ, से केवल कोविड नाइन्टीन के लिए नहीं पर इसी तरह के अगर कोई और इन्फेक्शंस आ रहे होंगे तो उनके ऊपर भी। देखो भाई दिमाग की बात है, दिमाग को आप यूज़ करते रहेंगे वो चलता रहेगा, यूज़ करना बंद कर देंगे वो ठप पड़ जाएगा, है ना। होता है ना कोई मशीन है हाँ, सालों से खड़ी है तो उसमें जंग लग रहा है, अगर आप उसको यूज़ करते रहेंगे तो उसकी लाइफ स्पैन उतना ही बढ़ जाएगा। वही चीज़ कह रहे हैं कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट में आप इन्वेस्ट करते रहिए, क्योंकि आप इन्वेस्ट करते रहेंगे तो कल को ऐसी कोई स्थिति आ जाए तो आपको पता है आपको किस मुस्तैदी से काम करना है। ये नहीं कि उस टाइम पे आप नए प्रोफेशनल्स तैयार करने लगें, ठीक है। At a personal level, individuals will benefit from following hygiene and precautions that become a habit, that became a habit during COVID years. बोल रहे हैं कि लेकिन पर्सनल लेवल पे क्या होगा कि हर एक व्यक्ति को तभी उसको बेनिफिट मिलेगा अगर वो अपनी पर्सनल हाइजीन के ऊपर ध्यान दे, प्रिकॉशंस के ऊपर ध्यान दे, जो प्रिकॉशंस उस टाइम पे बनाए गए थे, जो उस टाइम पे तो हमारी हैबिट बन चुके थे कि घर पे घर पे आना है तो पहले बाहर ही अपने आप को सैनिटाइज करना है, हाथ पैर मुंह धोने हैं, कपड़े चेंज करने हैं, उसके बाद घर के अंदर एंटर करना है, ठीक है। तो ये सब, या फिर फ्रीक्वेंटली अपने आप को सैनिटाइज, हैंड सैनिटाइजर्स का यूज़ करना है, या फिर छींकते वक्त रुमाल वगैरह का यूज़ करना। तो ये नहीं कि अब कोविड उन्होंने डिक्लेयर कर दिया कि कोविड जैसी स्थिति नहीं है तो आप किसी के मुंह पे जाके छींक रहे हो या फिर बिना रुमाल रखे छींक रहे हो, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, ठीक है। कुछ लोग होते हैं उनको समझाओ ना, बोलते हैं मैंने तो साइड में छींका है। भाई वायरस तो वो सारे इलाके में फैल रहा है ना, वो वायरस तो ओपन है, साइड में छींके तो हवा तो सब जगह फैल रही है, पर समझाना बड़ा मुश्किल है ऐसे लोगों को, ठीक है। तो उन हैबिट्स को हमें ज़रूर फॉलो करना चाहिए जो कोविड नाइन्टीन के टाइम पे हमारी आदतें बन चुकी थी। अब उनको भूल ना जाएं हम कि अब कोविड नहीं है तो अब उन आदतों को भी छोड़ दो। Particularly ad-, particularly adhering to vaccination schedule and following hand hygiene and masking under certain circumstances. बोल रहे खास तौर पे वैक्सीन स्केड्यूल के साथ में उसके अनुरूप चलना, ठीक है। यानी कि किसी को अगर एक लगी है, चौबीस दिन बाद, तीस दिन बाद, चालीस दिन बाद, जितने दिन बाद भी दूसरी लगनी है वो दूसरी डोज भी लगवाएं। तो वैक्सीनेशन का जो भी स्केड्यूल आता है, अगर तीनों लग चुकी हैं, अगर आगे गवर्नमेंट बोलती है कि चौथी भी लगवानी ज़रूरी है, पांचवी भी लगवानी ज़रूरी है, तो वो सब ज़रूर करवाएं, ठीक है। और हैंड हाइजीन और मास्क लगाना, ठीक है, जहाँ जहाँ परिस्थितियाँ ऐसी हैं कि आपको लगाना चाहिए आप उन वहाँ पे ज़रूर लगाइए, ठीक है। अगर इन चीज़ों को फॉलो, फॉलो करेंगे तभी हम कोविड को रोक सकते हैं। अब स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, which of the following statements is incorrect based on given passage. The World Health Organization Director General declared that COVID-19 pandemic is no longer a public health emergency of international concern. सही है ये, उन्होंने ये डिक्लेयर करा कि अब इन, दुनिया भर की सरकारों को चिंता करने की जरूरत नहीं है, इतनी पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी नहीं रह गई वो, ठीक है। कोविड नाइन्टीन will disappear completely, ये तो गलत है। उन्होंने बोला कि बिल्कुल ख-, खत्म नहीं होगा, फर्स्ट लाइन में ही बोल दिया था कि बिल्कुल खत्म नहीं होएगा, बल्कि सीजनल एक बीमारी की तरह बन जाएगा, ठीक है। COVID nineteen will disappear completely and will not pose any further global health threat, कि कोई भी ग्लोबल हेल्थ थ्रेट नहीं पोजेस करता वो, जबकि हमने पढ़ा कि वो एक सीजनल इन्फ्लुएंजा की तरह बनता जा रहा है, और पर हमें निश्चिंत होने की ज़रूरत नहीं है, because कोई पता नहीं कि कल को कोई ऐसा उसका वेरिएंट निकल कर सामने आ जाए, सब लीनेज में ऐसा कोई वेरिएंट निकल कर सामने आ जाए जो उससे भी ज़्यादा खतरनाक हो या उतनी ही मारक क्षमता रखता हो। Okay, The W H O's announcement provides hope but also, तो ये स्टेटमेंट तो हो गई गलत है ना, और हमें इनकरेक्ट फाइंड आउट करनी है, तो ऑप्शन बी है। The W H O announcement provides hope but also contains a message of caution. सही है ये, उनने कहा कि वो पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी नहीं है, बट हमें निश्चिंत होकर बैठने की जरूरत नहीं है, ठीक है। COVID nineteen can be treated like seasonal influenza in terms of management. Management के लिए हमें सीजनल इन्फ्लुएंजा की तरह उसको डील करना है। अपनी वैक्सीन आप उस सीजन के दौरान जिस पे आपको पता है कि पीक होने वाली है, उस दौरान ज़्यादा स्टॉक करके रखो, ट्रीटमेंट अच्छे से लो, प्रिवेंशंस करो, प्रिकॉशंस लो, ठीक है। तो option B is correct as the statement is incorrect. What did the Director General of W H O, Tedros Adhanom Ghebreyesus, say about the COVID-19 pandemic in his recent announcement? क्या कहा उनने recent announcement में? यही कहा कि अभी ये global public, global health threat नहीं रह गया है ना, उन्होंने ये बात कही। और पब्लिक हेल्थ थ्रेट नहीं रह गया कि इंटरनेशनल इमरजेंसी वाला नहीं रह गया कि जहाँ पे आपको उसके बारे में सभी देशों को मिलके एक चिंता का विषय करना पड़े, अपनी अपनी बाउंड्रीज सील करने पड़े, ऐसा हेल्थ थ्रेट नहीं बन के रह गया वो, है ना। COVID nineteen pandemic is no longer a global health threat, ये गलत है, वो अभी भी ग्लोबल हेल्थ थ्रेट बना हुआ है। COVID nineteen pandemic is over, pandemic is over, ये तो नहीं कहा उनने, उनने ये कहा कि हाँ अब वो चिंता का इतना कंसर्न, इमरजेंसी वाला कंसर्न नहीं रह गया। COVID nineteen pandemic is still a global threat, health threat, ये उन्होंने कहा है कि अभी भी वो ग्लोबल हेल्थ थ्रेट है, ठीक है। लेकिन अनाउंसमेंट उन्होंने ये की थी कि COVID nineteen pandemic is no longer a public health emergency of international concern, ठीक है। Option D is correct. Which idiom best describes WHO's announcement that COVID-19 pandemic is no longer a global health emergency? अब ये क्या, किस बात को इशारा करती है कि अब वो ग्लोबल हेल्थ इमरजेंसी नहीं है? तो बड़े सारे आपके दुख के बादल थे, उसके बीच में एक आपको रोशनी की किरण दिखाई दे रही है, ठीक है। तो वही ये चीज़ कहती है अ ब्लेसिंग इन डिस्गाइज। क्या ये ब्लेसिंग इन डिस्गाइज है? नहीं। अ ड्रॉप इन बकेट, कि बड़ी सी बाल्टी में पानी की एक छोटी सी बूंद के बराबर है। अ सिल्वर लाइनिंग, यानी कि घने काले अंधेरे के बाद में एक आशा की किरण के बराबर है ये बात, ठीक है। A bitter pill to swallow, कि बड़ी कड़वी चीज़ है, हकीकत, बड़ी कड़वी हकीकत है जो हम, हमें निगलनी पड़ रही है। So option C, a silver lining is correct. What is the message of caution That comes with the World Health Organization's announcement that COVID-19 pandemic is no longer a global health emergency. इसके साथ में जो दूसरी क्वेश्चन वाली स्टेटमेंट कौन सी थी कि आपको इस फिर भी चिंता इस बात की करनी पड़ेगी, यही कि एक सीजनल इन्फ्लुएंजा की तरह बन सकता है, है ना, उसके कुछ ना कुछ सिम्टम्स रहेंगे, कुछ सीजन में आते रहेंगे, ये चीज़ बोली उनने। COVID nineteen is no longer a threat and we can stop taking precautions, गलत है, उनने बोला आप लेते रहो precautions. There is no need to worry about new variants और इमर्जिंग इन्फेक्शंस, ये भी गलत है। It is important to remain vigilant and not become complacent, यानी कि हमें सतर्क रहने की ज़रूरत है, ये नहीं कि हम सुस्त हो गए या फिर हमने जिम्मेदारी अपनी भूल गए या फिर रिलैक्स होके बैठ गए कि अब कोई बात नहीं, अब हम बिना किसी डर के बाहर जा सकते हैं, कोई ज़रूरत नहीं है हाथ हूथ धोने की या सैनिटाइज करने की, ये गलत है ना, यही कॉशन उन्होंने बताया है। The pandemic is completely over and there is no need to prepare for future outbreaks, ये भी गलत है, option C is correct. According to the passage, which of the following are is true about the COVID-19 pandemic? कौन सी बातें सही हैं कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक को लेके, देखते हैं। The World Health Organization declared that COVID nineteen is no longer a public health emergency of international concern, कि उन्होंने कहा कि ये पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी नहीं रह गया, जो कि सही बात है, उन्होंने कहा ये चीज़ तो इज़ ट्रू, तो ये तो सही है, ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट है। ओके, आगे देखते हैं। The COVID nineteen pandemic is not yet settled into a seasonal pattern that one can read और प्रिवेंट, ये भी सही है, है ना। हमने पता करा कि वो, हम ये कह तो रहे हैं कि वो एक सीजनल इन्फ्लुएंजा की तरह हो रहा है, बट अभी तक ऐसा कोई पैटर्न नहीं बना कि हम उसको पढ़ सकें या उसके होने से पहले ही हम प्रिवेंशन कर सकें। Multiple variants and sub variants of COVID nineteen continue to emerge regularly, ये भी सही है बिल्कुल, right. The announcement that COVID-19 is no longer a global health emergency means that COVID-19 is no longer a global health threat. गलत है बिल्कुल कि वो ग्लोबल हेल्थ इमरजेंसी नहीं है, बट ग्लोबल हेल्थ थ्रेट अभी भी है क्योंकि उसके बहुत सारे वेरिएंट और सब वेरिएंट उभर कर आते रह रहे हैं, यानी कि फर्स्ट, सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट करेक्ट है, फोर्थ इनकरेक्ट है। सो यहाँ पे option D is correct. What is the tone of the passage? Tone of the passage भी काफ़ी पॉजिटिव है क्योंकि जो राइटर हैं वो कह रहे हैं कि ये आशा की एक किरण के समान है, हालांकि हमें निश्चिंत होकर नहीं बैठ जाना चाहिए, बट फिर भी it is a good news है ना, हमारे लिए अच्छी खबर है, इतना सब दुनिया ने झेला उसके बाद में ये बड़ी अच्छी एक रोशनी की किरण है, थोड़ी एनर्जी देने वाली चीज़ें हैं, right. So option B positive is correct.
What is the main theme of the passage? क्या है मेन थीम पैसेज की? अब ध्यान से देखना, कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक is over, कि पेंडेमिक खत्म हो चुका है, ये मेन थीम है। Covid nineteen pandemic is still a global health threat, क्या ये मेन थीम है? देखो ये दोनों मेन थीम नहीं है, लेकिन इन दोनों पॉइंट्स के बारे में डिस्कस जरूर किया गया है, ठीक है। The need for caution and vigilance in dealing with COVID nineteen pandemic, सही है ये कि हमें बहुत ज़्यादा कॉशियस रहने की ज़रूरत है, हमें निगरानी रखने की ज़रूरत है, सतर्क रहने की ज़रूरत है, क्यों अगर हम जब भी हम कोविड नाइन्टीन की बात कर रहे हैं तो हमें बहुत ज़्यादा सतर्कता की ज़रूरत है, और ये बात बिल्कुल सही है। The importance of following hygiene and precautions की हाइजीन और प्रिकॉशंस फॉलो करने की क्या इम्पोर्टेंस है, क्या उसके प्रभाव है, ठीक है। तो ये चीज़ हमने डिस्कस करी है कोविड नाइन्टीन के कंटेक्स्ट में, बट वो उसी पॉइंट का हिस्सा है कि नीड फॉर कॉशन की कॉशन की ज़रूरत क्या है और सतर्क रहने की ज़रूरत क्या है। Option C is correct. Which word is synonym for certitude? अब देखो सर्टिट्यूड का मतलब होता है कि आप कोई, आपका बड़ा ही कन्विक्शन है, आप बड़े ही कॉन्फिडेंट हैं, है ना, आपके अंदर कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा है, तो इसको बोलते हैं सर्टिट्यूड, कॉन्फिडेंस। हमें क्या फाइंड आउट करना है इसका सिनोनिम ना, ठीक है, कॉन्फिडेंस या कन्विक्शन। अनसर्टेनिटी, अनसर्टेनिटी मतलब कि आपको क्लियर नहीं है, आपको कोई चीज़ स्पष्ट नहीं है, तो इसमें तो कॉन्फिडेंस है, यानी कि आपको स्पष्ट है, आपको क्लियर है, तो अनसर्टेनिटी तो एंटोनिम हो जाएगा। डाउट, वही अनसर्टेनिटी का पार्ट कि आप श्योर नहीं है। कॉन्फिडेंस जो कि इसका मीनिंग भी है, ठीक है। हेजिटेशन, झिझक, कि आप कुछ बोलने में, कुछ करने में डर रहे हैं, झिझक रहे हैं, पता नहीं लोग क्या सोचेंगे या आउटकम अच्छा होगा या नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे option C confidence is correct. Which word is the synonym for torpor? Torpor का मतलब होता है बड़ा ही, अ, एक ऐसी मेंटल स्टेट में आ जाना या ऐसी फिजिकल या मेंटल स्टेट में आना जहाँ पे आप कोई भी काम नहीं करना चाहते, इनएक्टिविटी है, ठीक है, सुस्त से पड़े हुए हैं, ढीले ढाले से, यानी कि आपके अंदर एनर्जी नहीं है, आप बड़े ही लेथार्जी वाली स्टेट में आ रखे हैं। तो हमें सिनोनिम देखना है, तो ये क्या हो गया, लेथार्जी या सुस्त, ठीक है, सुस्त सा, सुस्त सा रवैया या ढीला ढाला सा, तो इसका ऑपोजिट क्या होगा, एनर्जी। सिनोनिम होगा लेथार्जी, लेथार्जी का मतलब भी सुस्त सा, ढीला ढाला सा होता है। एक्साइटमेंट एनर्जी का सिनोनिम है, अलर्टनेस एक्साइटमेंट का सिनोनिम है, और ये सा-, ये तीनों क्या है, एनर्जी, एक्साइटमेंट, अलर्टनेस, ये क्या है, टॉर्पोर के एंटोनिम है। So option B is the synonym for lethargy. Which word is an antonym for complacency? Complacence का मतलब होता है कि आपका, अ, जो विचार है कि आपने कुछ कर लिया, हाँ जी मैंने बड़ा अच्छा परफॉर्मेंस कर लिया, मतलब खुद में ही संतुष्ट हुए जा रहे हो कि अरे वाह मैंने तो इतना अच्छा कर लिया, अरे वाह मैंने तो अब दुनिया जीत ली, जंग जीत ली मैंने तो कोई, ठीक है, अपने आप को तसल्ली दिए जा रहे हो। बट कुछ नेगेटिव वे में कि आपने उतना शायद अचीव नहीं करा है जिसके बारे में आप इतना खुश हुए जा रहे हैं, ठीक है। सेटिस्फैक्शन, ये कंप्लेंस का ही एक तरह से सिनोनिम है, क्योंकि सेल्फ सेटिस्फैक्शन होता है कंप्लेसेंसी का मतलब, सेल्फ सेटिस्फैक्शन। तो कंटेंटमेंट, कंटेंटमेंट का मतलब होता है कि आप, अ, बहुत खुश वाली स्टेट में हैं, बहुत सेटिस्फैक्शन वाली स्टेट में हैं, ठीक है। अलर्टनेस, अलर्टनेस मतलब एकदम चौकन्ना रहना, और सेल्फ कॉन्ग्रेचुलेशन यानी कि खुद को तारीफ करना, खुद को प्रशंसा करना, ठीक है। तो एंटोनिम क्या होगा सेल्फ सेटिस्फैक्शन का? सेल्फ सेटिस्फैक्शन अगर कोई बंदा खुद में संतुष्ट है मतलब वो बड़ा ही, अ, रिलैक्स होके बैठा हुआ है कि हाँ मैंने तो कर लिया, मुझे क्या ज़रूरत है अब देखने की, मैं तो कर लिया, है ना, रिलैक्स होके बैठा हुआ है। और उसका ऑपोजिट क्या हो जाएगा? अलर्ट होके बैठना, रिलैक्स नहीं होना, एकदम चौकन्ना रहना। So option C alertness is correct. The Supreme Court has given a timely reminder to governors that the Constitution expects that a decision to return a bill to the state assembly for reconsideration should be made as soon as possible. कि सुप्रीम कोर्ट ने द-, सभी गवर्नर्स को ये दोबारा याद कराया कि कॉन्स्टिट्यूशन में ये कहा गया है या कॉन्स्टिट्यूशन उनसे ये उम्मीद करता है कि कोई भी बिल जो उनके पास स्टेट असेंबली द्वारा भेजा गया है, अगर उनको वो बिल पसंद नहीं है, उनको रिकंसिडरेशन के लिए भेजना है, तो वो उसको जितना जल्दी हो सके, एज सून एज पॉसिबल, यानी जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी वापस स्टेट असेंबली को रिकंसिडरेशन के लिए भेज दें। It has drawn attention to the phrase, phrase found in first proviso to Article 200, seeking to convey a sense of immediacy in the matter of returning a bill. उन्होंने उस फ्रेज की तरफ इशारा करा जो कि फर्स्ट प्रोविजो आर्टिकल 200 के फर्स्ट प्रोविजो में पाया गया है, जिसमें ये कहा गया है कि अगर आपको बिल रिटर्न करना है, ये जो मुद्दा है बिल रिटर्न करने का, इसमें बहुत ज़्यादा इमीडियंसी, अ, अ, अर्जेंसी की बात होनी चाहिए, ठीक है। यानी कि जैसे ही आपके पास आया, आपको कोई स्टेटमेंट नहीं लगी ठीक, आप चाहते हैं रिकंसिडर किया जाए, इमीडिएटली भेजो। ये नहीं कि यार ठीक है मैं दो चार दिन बाद करके भेजूंगा, या अभी मेरे और इंपॉर्टेंट काम है पहले मैं वो निपटा लेता हूँ उसके बाद भेजूंगा। नहीं, आप जैसे ही आपको चीज़ लगी हाईलाइट करो, बताओ ये इसको रिकंसिडर करो और दोबारा भेजो इमीडिएटली, ठीक है। The expression as soon as possible contains significant constitutional content and be born and dash be borne in mind by constitutional authorities. अब बोल रहे हैं कि ये जो एक्सप्रेशन है as soon as possible, ये बहुत ही ज़्यादा एक, अ, कॉन्स्टिट्यूशनल कंटेंट, अ, इसके अंदर है, मतलब बहुत ज़्यादा ये मायने रखता है। ये ऐसे नहीं है कि आपने बोल दिया है, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर इस बात की बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, बहुत बड़ा महत्व है। एंड डैश बी बॉर्न, अब ये क्या बनाना चाह रहे हैं कि इसकी जिम्मेदारी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, आपको इसको ज़रूर करना चाहिए। अब आपको अगर कोई बोल रहा है कि आप, अम, स्कूल यूनिफॉर्म बहुत ही मैंडेटरी है and you must wear it, यानी कि आपको ज़रूर वेयर करनी चाहिए, ठीक है, हर दिन आपको वेयर करनी चाहिए स्कूल यूनिफॉर्म, ठीक है। तो आप क्या बोल रहे हो, आप उसको एक नेसेसिटी बना रहे हैं, ठीक है, आप उसको बाय लॉ उसके ऊपर मैंडेटरी कर रहे हैं कोई चीज़ को। तो यहाँ पे ये बहुत ज़्यादा मायने रखता है एज सून एज पॉसिबल, और इसके ऊपर ज़रूर एक्शन लिया जाना चाहिए कि मतलब आपको हर काम एज सून एज पॉसिबल समझ के अपनी फर्स्ट प्रायोरिटी समझ के ये चीज़ भेजनी चाहिए थी। तो आप इसको क्या बना रहे हैं, इंपॉर्टेंट बना रहे हैं, आप इसको एक मस्ट हैव चीज़ बना रहे हैं। तो यहाँ पे क्या वर्ब आ जाएगा, must be borne in mind by constitutional authorities. The court observed, ये कोर्ट ने कहा, उसने अपने, अ, बात में बोला, This effectively means it would be constitutionally impermissible for governors to hold on to hold on, uh, bills indefinitely without communicating their decision to the house. बोल रहे हैं तो इसका साफ तौर पे मतलब यही निकल कर आता है कि संवैधानिक तौर पे ये बिल्कुल भी स्वीकार्य योग्य नहीं है या बिल्कुल भी उनको परमिशन नहीं है, उनको अलाउड नहीं है गवर्नर्स को कि वो किसी भी बिल को अनिश्चित काल तक अपने पास होल्ड करके रखें और अपना डिसीजन हाउस को ना बताएँ, ठीक है। हाउस को बताए बिना अपना बिल जो है अपने पास होल्ड करके रखना, ये उनके पास अधिकार नहीं है। The Telangana governor doctor Tamilisai Soundararajan against whose dash inaction on several bills the state had approached the court. बोल रहे हैं जो तेलंगाना के गवर्नर हैं, कौन है, डॉक्टर तमिलिसाई सुंदरराजन, जिनके खिलाफ, जिन अगेंस्ट हुज, जिनके खिलाफ जो उनका इनएक्शन है कि उनने बिल्स के ऊपर काम नहीं किया, बिल्स के ऊपर उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया, ऑन सेवरल बिल्स का, एक बिल की बात नहीं है, कई बिल्स की बात है। तो वह तेलंगाना की जो स्टेट गवर्नमेंट ने कोर्ट का दरवाज़ा खड़काया इसके लिए कि वो दी देखो हमने उनके पास कब से बिल भेजे हुए हैं, वो हमें बिल लौटा ही नहीं दे रहे, कुछ बता ही नहीं रहे बिल्स के ऊपर। Communicated to the court that no bills were pending with her, तो उन्होंने कोर्ट में बताया कि मेरे पास कोई भी बिल नहीं बचे हुए हैं, मैंने सभी बिल्स भेज दिए हुए हैं। And that she had return two bills for reconsideration, और उन्होंने दो बिल्स जो है रिकंसिडर करने के लिए भेजे, while seeking further information from the government on a few others, और सरकार से कुछ और बिल्स पे, जैसे अगर उनके पास छः बिल्स आए थे तो दो तो उन्होंने रिकंसिडरेशन के लिए भेज दिए और चार बिल्स पे उन्होंने सरकार से और ज़्यादा क्लैरिटी मांगी है, ठीक है, कि कुछ पॉइंट्स उनको लगे कि ये ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन नहीं किए, अगर आपको पता है तो आप मुझे बताओ दोबारा से, ठीक है, ये उन्होंने बोला।
Based on this the court dash off the petition. इसी बेस पे जो कोर्ट में पिटिशन दायर की गई थी, कोर्ट का जो फैसला है वो उन्होंने सेव कर लिया, ठीक है। बट केप्ट ओपन, उनने जो कोर्ट ने क्या किया होगा पिटिशन को, अगर आपने जवाब दे दिया तो क्या किया होगा, रद्द कर दिया होगा। But kept open questions that arose from the issue for consideration in an appropriate case. बोले लेकिन उन्होंने इसके ऊपर अगर और सवाल इस तरीके, इस केस के ऊपर और सवाल उठते हैं तो उसके लिए अभी भी रास्ता खुला रखा है, क्योंकि ये बहुत ही एक, अ, इम्पॉर्टेंट केस है, राइट। अगर इस पे और कुछ सवालिया निशान आते हैं तो उनके लिए कोर्ट ने अपना रास्ता खुला रखा है। The court's observation addresses the issue of delay. Court ने बताया कि जो ये इशू ऑफ डिले है, मतलब ये डिले करने का जो मसला है, but it only, it is only one aspect of the controversy, कि इस, ए, उनने कहा कि ये ठीक है, मसला इंपॉर्टेंट है कि डिले हो रहा है, पर ये केवल और केवल एक पहलू है इस कंट्रोवर्सी का, यानी कि पूरी की पूरी कंट्रोवर्सी केवल और केवल बिल्स के डिले पर नहीं है। The issue of granting assent is seen as most parliamentary in most parliamentary democracies as the formality, कि जो उनके पास अधिकार है कि वो किसी, अ, गवर्नर के पास जो अधिकार हैं कि ये किसी बिल को पास करेंगे या किसी बिल को अस्वीकार कर देंगे, ये केवल और केवल ज़्यादातर पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में क्या है, फॉर्मेलिटी है। अब आप देखो प्रेसिडेंट की भी बात करें तो उनके पास तीन बार एक बिल जा सकता है उनके अप्रूवल के लिए। तीसरी बार अगर उन्होंने डिसअप्रूव करा तो तीसरी बार वो डिसअप्रूव नहीं कर सकते, तीसरी बार वो रिकंसिडरेशन के लिए नहीं भेज सकते, तीसरी बार उनको साइन करना ही करना पड़ेगा, ठीक है। तो एक तरह से औपचारिकता है कि भाई हमने दो बारी तीन बारी वो कर दिया, अब आपको इसको साइन करना ही पड़ेगा, आप इसके ऊपर कुछ भी अब बोल नहीं सकते। But the dash discretionary powers with which the governors are clothed in India have given much scope for controversy. लेकिन जो डिस्क्रिशनरी पावर्स हैं, डिस्क्रिशनरी मतलब ये जो नाम की पावर्स हैं उनके पास में, गवर्नर्स के पास में, जिनका उनको क्लोथ वो जामा पहनाया जाता है, ठीक है, वो क्या है, वो ज़्यादा कंट्रोवर्सीज को स्कोप देते हैं। क्यों? क्योंकि अब वो उनकी मनमर्जी की पावर्स है ना, कि आपके पास कहने को तो पावर है लेकिन असल में आपके पास पावर नहीं है। बट अब ये समझना बड़ा मुश्किल है कि आपके पास पावर है या नहीं है। अब आप एम्फसाइज कर रहे हो, फिर क्वेश्चन खड़ा हो जाता है कि आपके पास तो ये पावर है ही नहीं, आपको तो ये किसी की परमिशन लेके या किसी के सहयोग से करना था, ठीक है। तो वो ये सारी जो चीज़ें हैं, इतनी जो कॉम्प्लेक्सिटी बनाई हुई है गवर्नर्स की, प्रेसिडेंट्स की, प्रेसिडेंट की पोस्ट के ऊपर, इसी वजह से कंट्रोवर्सी ज़्यादा होती है, ठीक है।
The expression as soon as possible contains significant constitutional content and dash be borne in mind. May be mod मतलब कि कर सकते हैं, उसको दिमाग में रख सकते हैं, रखा जा सकता है। Can be कि वही रखा जा सकता है, could be रखा जा सकता है। मस्ट बी बॉर्न ज़रूरी है अपने दिमाग में रखना इस चीज़ को, ठीक है। और यहाँ पे ज़रूरी का ही भाव एक्सप्रेशन आ रहा है कि बहुत, ये बहुत महत्वपूर्ण बात है और ये बहुत ज़रूरी है कि आप इस बात को अपने दिमाग में रखें, ठीक है। Option B is correct. This effectively means it would be constitutionally impermissible for governors to hold on. अब होल्ड ऑन, किसी बिल को आप रोक रहे हैं तो फ्रेज क्या कहता है, होल्ड ऑन टू, ठीक है, टू होता है फ्रेज में, होल्ड ऑन टू, इसका मतलब क्या होता है, रोक के रखना, ठीक है, hold on to bills indefinitely without communicating their decision to the house. तो यहाँ पे option A two is correct. Telangana governor doctor Tamilisai Soundararajan against whose dash inaction assent. Assent का मतलब होता है कि आप किसी चीज़ को क्या कर रहे हैं, अग्री कर रहे हैं, अप्रूव कर रहे हैं। तो क्या उनका अप्रूव्ड इनएक्शन होगा, किसी ने उनको मंजूरी दी होगी इनएक्शन करने की? नहीं। अबंडेंट, बहुतायत में, ठीक है, आपके पास काफ़ी मात्रा में है, ठीक है, जितना ज़रूरी है उससे ज़्यादा ही आपके पास है, ठीक है। तो क्या ये अबंडेंट इनएक्शन होगा कि उन्होंने, उन्होंने का ज़रूरत से ज़्यादा जो इनएक्शन है, या अपेरेंट यानी कि जो देखा जा रहा है कि उनका इनएक्शन है, ठीक है, या कंसेंट, कंसेंट मतलब मंजूरी, ठीक है, स्वीकृति, तो कंसेंट वाला इनएक्शन तो नहीं होगा। यहाँ पे option C apparent is correct. जो देखा गया उनका इनएक्शन जो देखा गया काफ़ी बिल्स के ऊपर, उस वजह से कोर्ट में गई सरकार, ठीक है। Based on this the court, based on this the court dash of the petition, क्या किया होगा पिटिशन को उनने, but kept open questions. Premised, premised मतलब होता है कि आप, अ, जो है किसी बेस को जो उन्होंने फाउंडेशन बनाई, इसके ऊपर उन्होंने अपनी फाउंडेशन बनाई कि इस पिटिशन के ऊपर अपने, अ, कोर्ट ने अपने फैसले की फाउंडेशन बनाई, ठीक है। एक्सरसाइज्ड, एक्सरसाइज्ड मतलब, अ, अपना जो कोई भी लॉ है उसको एक्सरसाइज करना, उसको कैरी ऑन करना, या अपनी पावर्स को कैरी ऑन करना, अपनी पावर्स को एक्सरसाइज मतलब उनका इस्तेमाल करना। क्रिटिसाइज्ड यानी कि निंदा करना, डिस्पोज्ड यानी कि रद्द करना। तो उनने क्या किया होगा, तस्लीमा के, अ, तस, तालिसमाई के जो जवाब आए, तमिलिसाई के, अ, जवाब आए कि मैंने भाई सारे बिल्स वापस कर दिए, इसके बेस पे कोर्ट ने क्या किया होगा, इसको केस को रद्द कर दिया होगा। डिस्पोज्ड यानी कि रद्द कर देना, तो डिस्पोज्ड ऑफ the petition, उनने पिटीशन खारिज कर दी, but kept open questions that arose from issues for consideration in an appropriate case, ठीक है।
The issue of granting assent is seen in most parliamentary democracies as formality, but the dash discretionary powers, but the secular. Secular होता है मतलब कि आप किसी भी धर्म में विश्वास नहीं रखते, नॉन रिलीजियस आप पर्सन है, ठीक है। पेक्यूलियर, पेक्यूलियर मतलब बड़े ही स्ट्रेंज, बड़े ही अनयूजुअल। तो मैंने आपको अभी प्रेसिडेंट और गवर्नर दोनों की पावर्स के बारे में बताया, उनके पास कुछ ऐसी पावर्स हैं, ठीक है। कहने को तो हमारे देश का उच्च पदाधिकारी है प्रेसिडेंट, ठीक है, बट जो उनकी पावर्स है ना, वो कई पावर्स ऐसी हैं कि वो ना प्राइम मिनिस्टर से कंसल्ट किए बिना नहीं कर सकते, ठीक है। कोई पावर उनकी ऐसी है कि उनको, अ, जो अपना लेजिस्लेचर है उससे परमिशन लिए बिना नहीं कर सकते। कोई पावर उनकी ऐसी है कि सेना से परमिशन लिए बिना वो नहीं कर सकते। तो पावर्स हैं उनके पास, बट बड़ी अनयूजुअल पावर्स हैं कि मतलब कुछ उसमें इफ्स एंड बट्स हैं, ठीक है। तो पेक्यूलियर मतलब अनयूजुअल, ठीक है। बियर मतलब किसी चीज़ को सहन करना, you have to bear this pain, you have to bear to, uh, go through this difficulty, ठीक है, आपको सहन करना पड़ेगा। अपीयर मतलब देखा गया, हमें सामने आया, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी पेक्यूलियर, जो ये पावर्स हैं बड़ी ही पेक्यूलियर डिस्क्रिशनरी पावर्स हैं उनके पास, ठीक है। ठीक है, हमें रीअरेंज करना है। It was 9 P M December 31 2016। For the past several decades, every year, every New Year's Eve, my wife Usha and I have been taking a few hundred blankets and quietly covering people sleeping in shop corridors, railway platforms or under the trees at night. बोल रहे हैं कि पिछले करीबन 10 सालों से, अ, पास्ट सेवरल डेकेड्स मतलब कई दशकों से, मतलब हो सकता है 10 साल 20 साल से, हर न्यू ईयर ईव पे, न्यू ईयर ईव मतलब न्यू ईयर से पिछली शाम, ठीक है, मेरी वाइफ उषा और मैं क्या करते हैं, हम कई ह-, सौ कंबल लेते हैं और हम लोग सड़कों पे जाते हैं और चुपचाप जो वहाँ पे सड़क, दुकानों के बाहर में, दुकानों के कॉरिडोर्स में, रेलवे प्लेटफॉर्म्स पे, पेड़ों के नीचे जो लोग सोए होते हैं उनको हम लोग उन ब्लैंकेट से कवर कर देते हैं, यानी कि एक तरीके से वो कंबल दान कर रहे हैं। Usha and I were in front of a jhuggi in Saketri slums of Panchkula. Panchkula के साकेत्री स्लम्स में उषा और मैं एक झुग्गी के सामने खड़े थे। 5 kids aged between 3 to 12 were standing outside shivering and hungry. 5 बच्चे 3 से 12 साल की उम्र के बाहर खड़े थे, ठंड में ठिठुर रहे थे और भूखे थे। अब देखो ये हो गई क्यों for the past several decades. मैं और मेरी वाइफ, अ, न्यू ईयर की ईव को हम लोग जाते हैं और कंबल देकर आते हैं लोगों को, ठीक है, ये ओपनिंग स्टेटमेंट हो गई, ठीक है, हम इतनी काफ़ी सालों से काम कर रहे हैं। अब ये उस टाइम एक किसी एक पल की बात बता रहे हैं, किसी एक टाइम की बात करा रहे हैं। It was 9 P M December 31 2016, 2016 दिसंबर 31 9 बजे की बात वो बता रहे हैं। क्या हुआ?
कि उषा और मैं एक झुग्गी के सामने थे, यानी कि फर्स्ट के बाद ये सेकंड स्टेटमेंट हो गया। थर्ड हो गया कि उषा और मैं एक झुग्गी के सामने थे साकेतरी स्लम्स में पंचकुला की, ठीक है। जब हमने क्या देखा, हमने देखा कि पांच बच्चे तीन से बारह साल की उम्र के बाहर खड़े थे और ठंड से ठिठुर रहे थे और भूखे थे बेचारे, ठीक है। सो फोर ये हो गया, तो यानी कि क्यू पी आर एस। अब क्यू से देखो दो स्टार्ट हो रहे हैं तो आप ए और डी को तो हटा दो, ठीक है। क्यू आर हमारा बाद में आ रहा है, क्यू के बाद पी आ रहा है, तो ये भी हट गया हमारा। So option C Q P R S is correct. आपको बताना है, वन वर्ड सब्सटीट्यूट करना है, ठीक है। अ पर्सन, प्लांट और animal who which is below usual size. हमने ये चीज़ पहले भी पढ़ी थी। देखो कोई व्यक्ति है जो अपने जैसे ह्यूमन बींग्स की, विमेन की, अ, इंडिया में विमेन की नॉर्मल हाइट है five feet to five five, five point five feet, ठीक है। इससे ज़्यादा लंबे हो जाते हैं तो वो टॉल कंसिडर या लॉन्ग कंसिडर किए जाते हैं, ठीक है। और इससे कम है तो वो क्या कंसिडर किए जाते हैं, ठीक है। अगर फोर फीट है कोई व्यक्ति, थ्री फीट है तो उसको क्या कंसिडर करेंगे, ड्वार्फ, ठीक है। रिफॉर्मेटरी, रिफॉर्मेटरी का मतलब होता है कि कोई ऐसा संस्थान जहाँ पे जो जुवेनाइल बच्चे हैं ना, क्रिमिनल्स हैं, ऑफेंडर्स हैं, उनको सुधरने के लिए बाल सुधार गृह जिसको बोलते हैं ना, वो होते हैं रिफॉर्मेटरी। एडिक्टेड, एडिक्टेड मतलब आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत से ज़्यादा लत होना। केवल ड्रग्स के लिए आप एडिक्टेड नहीं होते, अगर आप अपने फ़ोन का भी ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल करें तो आप, आप उसके लिए भी एडिक्टेड हैं। टीवी का भी आप ज़रूरत से ज़्यादा, कई जैसे विमेन हैं वो सीरियल्स की एडिक्टेड हो जाती हैं, राइट। तो क्या है, एडिक्शन है, आपको लत लगी हुई है, आप उसके बिना चैन नहीं पड़ता। ड्वार्फ, ड्वार्फ मतलब कोई भी पर्सन, प्लांट, एनिमल जो कि अपने यूजुअल साइज से छोटे हों उनको बोलते हैं ड्वार्फ। और नॉमनक्लेचर, नॉमनक्लेचर एक साइंटिफिक तरीका है नेमिंग का, किसी भी चीज़ को साइंटिफिक तरीके से नाम देना उसको कहा जाता है nomenclature. So option C dwarf is correct. This was something that would allow her to embrace all challenges that sprung up during her tiresome journeys while scaling some of the highest mountain of world, mountains of world. बोल रहे कि ये एक ऐसी चीज़ थी जो उसको अलाउ करती थी, जिसने उसको अलाउ किया कि आगे जाके वो क्या करेंगी, अगर कोई भी उनके पास चैलेंजेस आए तो उसको हंस के गले लगाएंगी, ये नहीं कि चिंता करेंगे, ठीक है। तो ये कुछ ऐसी चीज़ थी जिन्होंने उन, उनको ये एक भाव फीलिंग दे दी कि जो भी चैलेंजेस हैं उनको हंस के गले लगाओ, ठीक है। जो कब आएंगे उनके सामने, जब वो अपनी टायर्स बड़ी ही थका देने वाली जर्नीज पे जा रही होंगी, अ, कहाँ पे, जब वो कुछ हाईएस्ट वर्ल्ड की हाईएस्ट माउंटेन्स को स्केल करेंगे, यानी कि चढ़ाई चढ़ रही होंगी उन पे, ठीक है। तो यहाँ पे कि हमें समझ में आ रहा है किसी माउंटेनियर की बात की जा रही है। Manali's met Deo Tibba Look as if they were painted with colours of gold. It was a moment of everlasting love, deeply enrich, entrenched in her psyche. पूरे मनाली का माउंट डियो टिब्बा जो है वहाँ पे ऐसा लग रहा था देखने में कि सुनहरे रंगों से उसको पेंट किया गया है, ठीक है, एकदम सुनहरा सुनहरी उसके ऊपर चादर बिछी हुई थी, ऐसा लग रहा था। ये एक ऐसा मोमेंट था जहाँ पे उसको एक बहुत ही गहरे एहसास, प्यार का एहसास, बहुत ही गहरा सा प्यार, शायद इस काम से या इस खूबसूरती से बहुत ही गहरा एहसास उनको फीलिंग हुई लव की, जो कि उनके अंदर इस तरीके से एंट्रेंस, यानी कि इस तरीके से उनके मन में गड़ गई, उनकी नज़र में, उनके साइक मतलब उनकी आत्मा में, उनके मन में, उनके दिल में इस तरीके से रच गई कि Baljeet Kaur's eyes light up every time you ask her about ask about her very first expedition. Expedition होता है कोई जर्नी, ठीक है, कोई एडवेंचरस जर्नी। तो बलजीत कौर किसी व्यक्ति का नाम है, महिला का नाम है, उनकी जो आँखें हैं वो एकदम रोशनी से जगमगा उठती हैं जब, जब भी आप जितने बार भी उनसे उनकी पहली एक्सपेडिशन के बारे में बात करते हैं या पूछते हैं तो उनकी आँखें एकदम रोशनी से जगमगा उठती हैं। तो उसी की बात की होगी कि ये ऐसा मोमेंट था कि उनको जो है एक गहरे प्यार का एहसास हुआ, ठीक है, हो सकता है इस फील्ड से ही उनको प्यार उसके बाद में हुआ। She vividly remembers the day when she first saw the sun peep through the peaks to make the surrounding of, अब किस चीज़ की surrounding, surrounding of Manali's Mount Tibba, ये तो हमें पता चल गया कि इसके आगे ये स्टेटमेंट आएगी, ठीक है। वो एकदम बड़े खास तौर पे उस दिन को याद करते हैं जब उनने पहली बार, she first saw the sun, पहली बार उनने सूरज को इस तरीके से झांकते हुए देखा, पहाड़ियों के बीच में से झांकते हुए देखा, जो कि वहाँ की सराउंडिंग्स को क्या कर रहा था, ऐसा दर्शा रहा था कि वो सुनहरे रंग में रंगी हुई है, ठीक है। अब यहाँ पे बलजीत कौर की कहानी बताई जा रही है, तो ये हो गया हमारा ओपनिंग स्टेटमेंट, बलजीत कौर, ठीक है। एक्सपेडिशन की बात करें, वो बड़ी गहराई से उसको याद करती हैं और बताती हैं, बड़ी खुश होकर उसको बारे में बताती हैं कि उनको वो दिन अच्छे से याद है, ठीक है। ये हो गया हमारा सेकंड स्टेटमेंट। अब हमें पता है सराउंडिंग्स ऑफ किसकी surrounding, surroundings of Manali's Mount Tibba, ठीक है। ये हो गया थर्ड स्टेटमेंट। और ये जो पल था कि जो उनके मन में गड़ गया, उनकी आत्मा में गड़ गया ये मोमेंट कि इतना सुनहरा, इतना प्यार का पल उनके मन में, मंदिर में घर कर गया, वो ऐसा था कि आगे आने वाले उनके कोई भी चैलेंजेस है उनको वो हंस के गले लगा सकती हैं। क्यों? क्योंकि उनको पता है कि चैलेंजेस के बाद का जो नज़ारा है वो बहुत खूबसूरत होने वाला है, ठीक है। तो आप भी इसी तरीके से सभी चैलेंजेस को हंस के गले लगाइए क्योंकि बाद का नज़ारा बहुत खूबसूरत होने वाला है। So Q, sorry R S Q P, R S, R से देखो दो स्टेटमेंट स्टार्ट हो रहे तो इसको और सी, बी और डी को हटा दो, आर एस, आर एस अभी तक ठीक है। Q P, Q P option A हमारा करेक्ट है, सी एलिमिनेट हो गया।
Identify the incorrectly spelled word in the given sentence. Having taken to the trek without supplemental oxygen in the afternoon, it was always going to be a tough climb to 8091 meter peak. बोल रहे हैं कि एक ऐसा रास्ता चुकना, चुनना, एक ट्रैकिंग ट्रैक पता है ना क्या होता है, पहाड़ी के आप एक अनजाने से रास्ते पे एक ट्रैक पे चल जाते हैं जहाँ पे आसपास में कुछ नहीं है, आपके पास लिमिटेड, आपको बस चढ़ाई चढ़नी है, ठीक है, आपके पास कोई सोर्सेज नहीं है ज़्यादा, ट्रैक करने जा रहे हैं, पैदल रास्ते पे चल रहे हैं, ठीक है। तो आप एक ऐसा ट्रैक चुन रहे हैं जहाँ पे आपके पास सप्लीमेंटल ऑक्सीजन यानी कि ऑक्सीजन सिलेंडर्स भी नहीं है कि अगर आप ऊपर जाएंगे इतनी ऊंचाई पर, वहाँ पे आपको पता है ऑक्सीजन लेवल कम होता है, जितनी आप हाइट पे चढ़ते जाएंगे उतना ऑक्सीजन लेवल कम होता जाएगा, ठीक है। तो आप जैसे हाइट पे चढ़ रहे हैं, आपके पास ऑक्सीजन लेवल नहीं है, और आप चढ़ भी कब रहे हैं, दोपहर में, जब सूरज की डायरेक्ट, अ, सनलाइट आपके ऊपर पड़ रही होगी, तो ऑक्सीजन लेवल और कम हो जाएगा और आप भी एग्जॉस्ट जल्दी होंगे। It was always, ये हमेशा एक टफ क्लाइंब होने वाली थी। और कितने मीटर की क्लाइंब थी ये, 8091 मीटर पीक थी, मतलब इतनी हाइट वाली एक माउंटेन थी जिसके ऊपर आप चढ़ने वाले थे, ठीक है। डिशेवल्ड, डिशेवल्ड का मतलब होता है कि कुछ चीज़ को अनटाइडी बनाना, ठीक है। Dishevelled, D I S H E V E L E D, spelling एकदम सही है, it means to make untidy, ठीक है, अनटाइडी। जैसे मेरी हैंड राइटिंग इसमें बहुत अनटाइडी है, that means, uh, मेरी हैंड राइटिंग क्या है, डिशेवल्ड है। अपेयरेंस यानी कि देखने में, ठीक है। बिलाइड, बिलाइड मतलब होता है कि आप किसी, मतलब जो आपकी असल चीज़ है ना, आप उसका इंप्रेशन नहीं दे पाते। जैसे कुछ लोग बोलते हैं ना कि आपकी बातों से आपकी उम्र का अंदाज़ा नहीं पता चलता, या आपकी सेहत से आपकी उम्र का अंदाज़ा नहीं पता चलता, यानी कि आप अपनी उम्र को, मतलब आप अपनी सेहत से आपने अपनी उम्र को बिलाई कर दिया, ठीक है। ट्रैक के स्पेलिंग क्या होता है, T R E के, ट्रैक, ठीक है। सो ऑप्शन डी जो है वो इनकरेक्ट है, ट्रैक के स्पेलिंग गलत है। There are no prepayments involved and it is easy for tourists to call, call off their prefixed tour to skip Amritsar. बोल रहे हैं कि इसमें कोई भी प्री पेमेंट्स यानी कि आप, जैसे होता है ना कि आप ऑनलाइन कुछ चीज़ परचेज करें तो आप पहले ही पेमेंट कर देते हैं, आपके पास सामान आने से पहले ही पेमेंट कर देते हैं, गूगल पे, फ़ोन पे, ऑनलाइन पेमेंट्स के ज़रिए, ठीक है। तो ये एक ऐसी चीज़ है जिसमें आप प्री पेमेंट नहीं करते, अब किसी चीज़ की बात पहले ही हो रही है, ठीक है, उसी के बारे में बताया जा रहा है कि इसमें प्री पेमेंट्स नहीं होती। एंड it is easy, और इसलिए टूरिस्ट के लिए आसान होता है कि वो फ़ोन करके या फिर वो अपना जो, जो भी उनका टूर प्लान्ड है, जो भी उनकी जर्नी प्लान्ड है, उसको कैंसिल कर दें, कॉल ऑफ कर दें, मतलब कैंसिल कर दें, ठीक है। There prefix tour और स्किप अमृतसर, या तो प्रीफिक्स जो उनका टूर है कि उन्हें जाना है, पहले अमृतसर जाना है, फिर उन्हें, अ, जाना है चंडीगढ़ जाना है, फिर उन्हें मनाली जाना है, तो अमृतसर को स्किप करके सीधा चंडीगढ़ चल जाए, फिर मनाली चल जाए, ठीक है।
ये कर सकते हैं वो लोग। The second blast on Heritage Street near the Golden Temple in the city on Monday morning has caused panic among hoteliers. बोल रहे हैं दूसरा जो धमाका हुआ मंडे मॉर्निंग को हुआ, आ, कहाँ पे हुआ? हेरिटेज स्ट्रीट पे हुआ, ठीक है। और कहाँ पे है ये Heritage Street? Near Golden Temple, ठीक है। इससे क्या हुआ, जो होटलियर्स हैं, जो होटल मालिक हैं, उनके अंदर बड़ा ही एक डर की भावना, पैनिक की भावना पैदा हो गई। ट्रैवल एंड टूर ऑपरेटर्स, जो ट्रैवल गाइड्स हैं, टूर ऑपरेटर्स हैं, उनके मन में भी यही चीज़ हो गई। Besides those who earn their livelihood through tourism, और उन लोगों के बीच में भी जो टूरिज्म इंडस्ट्री की वजह से अपना रोजगार कमाते हैं, इन सब में क्या हो गया, पैनिक हो गया। क्यों हो गया? क्योंकि ये एक ऐसा चीज़ चीज़ है जिसमें क्या होगा कि जो ऊपर बात करेगी कि प्री पेमेंट्स नहीं होती तो टूरिस्ट अपना ये प्लान कैंसिल कर सकते हैं, अमृतसर आना ही, अमृतसर स्किप कर सकते हैं, right. Though it is an off season, players in the hospitality industry fear that it may cast a shadow on the peak tourist season. अब बोल रहे हैं कि अभी तो हालांकि ऑफ सीजन है, अभी तो टूरिस्ट आने भी नहीं वाले, लेकिन जो भी हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री में काम करते हैं लोग, इसके जो टॉप प्लेयर्स हैं, उनको डर है कि इन धमाकों की जो परछाई है, इन धमाकों का जो बुरा प्रभाव है, इल इफेक्ट है, वो पड़ेगा जब टूरिस्ट का पीक सीजन होगा। यानी कि हो सकता है गर्मियों के दिनों में ज़्यादा आते हों, हो सकता है सर्दियों के दिनों में ज़्यादा आते हों, तो जिस भी सीज़न में ज़्यादा आते हैं, पीक पर होता है अपना टूरिज्म यहाँ पे, उस सीजन्स में यहाँ पे ज़रूर प्रभाव पड़ेगा। कमेंसिंग विद समर वेकेशन, यानी कि समर वेकेशंस के दौरान पे इनका पीक स्टार्ट होता है, तो अब शुरुआत होने वाली है समर वेकेशंस की, तो अब इस इंडस्ट्री का ऊपर असर पड़ेगा, ये उनका डर है। Most of the room bookings are made online, ज़्यादातर जो होटल रूम्स बुकिंग्स होती हैं वो ऑनलाइन की जाती हैं, और फिर इसमें क्या होता है कि कोई भी प्री पेमेंट्स इन्वॉल्व नहीं होती, ठीक है। तो ये हो गया क्यों हमारा फर्स्ट स्टेटमेंट, क्योंकि यहाँ पे ब्लास्ट कहाँ पे हुआ, कैसे हुआ, ठीक है, और उसने चिंता का भाव पैदा कर दिया लोगों में, ये बता दिया गया किन लोगों में, होटलियर्स, ट्रैवल टूर ऑपरेटर्स और उन लोगों में जो टूरिज्म के जरिए अपना रोजगार कमाते हैं, ठीक है। फिर उन्होंने बताया कि हालांकि अभी तो क्या है ऑफ सीजन है, बट इसका इफेक्ट आगे पड़ सकता है, ठीक है, ये और सेकेंड स्टेटमेंट होगी। अब फिर उन्होंने बताया कैसे पड़ेगा, बोला ज़्यादातर रूम्स जो है वो ऑनलाइन होते हैं बुक, ठीक है, ये उन्होंने बता दिया। और ऑनलाइन बुकिंग में क्या होता है, प्री पेमेंट्स नहीं होती, तो इसलिए क्या होगा कि वो लोग अपना स्किप भी कर सकते हैं यहाँ का टूर, ठीक है। ये हो गया फोर। तो Q R S P, Q से एक ही स्टेटमेंट हो रहा है, ऑप्शन स्टार्ट हो रहा है, option B Q R S P is correct. तो आज के सेशन में इतना ही। इसकी टेलीग्राम पे आपको पीडीएफ और ऑडियो फाइल दोनों अवेलेबल हैं, आप जाके चेक कर सकते हैं अगर आपने अभी तक Telegram Channel ज्वाइन नहीं करा है तो।
Telegram Channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। इसके अलावा प्ले स्टोर से आप ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको नहीं मिल रहा है तो आप लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, thank you so much for watching. अगर कंटेंट पसंद आएगा तो लाइक लाइक शेयर और सब्सक्राइब प्लीज़ कीजिएगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। So till then keep learning, keep practicing और अपने ऊपर भरोसा रखिए। ठीक है, बाय बाय।